दोस्तों नमस्कार। 16 और 17 दिसंबर 2022 की महत्वपूर्ण खबरों को देखेंगे। 16 दिसंबर को विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि 16 दिसंबर 1971 को भारत ने बांग्लादेश को न सिर्फ स्वतंत्र किया था, बल्कि पाकिस्तान पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण मनोवैज्ञानिक और सैन्य विजय प्राप्त की थी, जिसमें तिरानवे हजार सैनिकों को सरेंडर करवाया गया था। तो भारत के इतिहास के लिहाज से एक गौरवपूर्ण दिवस है निश्चित रूप से। यूएनएससी संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद में अगस्त में भारत अध्यक्षता किया था, उसके बाद अभी दिसंबर माह में भारत ने फिर से अध्यक्षता की है। ठीक है, तो याद रखिएगा यूएनएससी में भारत ने दिसंबर में और इसके पहले अगस्त में अध्यक्षता की थी, प्रश्न आ सकता है। यूएसए में ही समलैंगिक विवाह कानून को लागू कर दिया गया, राष्ट्रपति ने इस पे हस्ताक्षर कर दिए वहां के। तो कहाँ पे पूछेगा? यूएसए में। मेटे फ्रेडरिक्सन ये डेनमार्क की फिर से प्रधानमंत्री बन गई हैं और डेनमार्क के इतिहास की सबसे कम कम उम्र की प्रधानमंत्री भी हैं। 2019 से ही ये लगातार प्रधानमंत्री के पद पर हैं। ईरान संयुक्त राष्ट्र की महिला अधिकार समूह से यूएनडब्ल्यूआरजी से इसको हटा दिया गया सदस्यों के द्वारा। आपको पता ही होगा, उसका कारण बताने की आवश्यकता नहीं, बहुत ही हाईलाइटेड मैटर है। यूथ को लैब ये अटल इनोवेशन मिशन नीति आयोग के द्वारा जो संचालित होता है। इसके अलावा यूएनडीपी इंडिया, इन्होंने मिलकर के पांचवा संस्करण हाल ही में यूथ को लैब का लॉन्च किया है। यूथ को लैब है क्या? तो ये यूएनडीपी इंडिया की एक पहल है। इसका उद्देश्य एशिया प्रशांत के क्षेत्र में जो देश हैं उनके युवाओं को सशक्त बनाना है और निवेश के लिए सक्षम बनाना है। तो अभी तक 28 देशों में ये शुरू भी किया जा चुका है। नमामि गंगे पहल, इसको संयुक्त राष्ट्र के द्वारा प्राकृतिक दुनिया को पुनर्जीवित करने वाले विश्व भर में चलाए जा रहे पहलों में शीर्ष 10 में स्थान दिया गया है, मान्यता दी गई है नमामि गंगे पहल को। नोट करने वाली बात है कि एनएमसीजी को कोप 15 जो कनाडा में मॉन्ट्रियल में आयोजित हो रहा है, कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के समूह का, उसमें पुरस्कृत किया गया है। ठीक है, तो एनएमसीजी जो आपका national mission for clean Ganga है, जो कि नमामि गंगे पहल का भी नोडल जो इकाई है जो इसको संचालित करती है, इसको कनाडा में मॉन्ट्रियल में जो कोप 15 आयोजित हो रहा है उसमें पुरस्कृत किया गया है। सूर्य किरण ये संयुक्त सैन्य अभ्यास है भारत और नेपाल का, इसका सोलहवां संस्करण हाल ही में आयोजित किया गया। पहला अगर पूछेगा तो 2011 में शुरू किया गया था। मुंबई और सैन फ्रांसिस्को के बीच सीधी उड़ान की शुरुआत हाल ही में उड्डयन मंत्रालय जो सिंधिया जी हैं, उन्होंने शुरू किया। हानले लद्दाख में स्थित है। भारत का पहला डार्क स्काई रिजर्व ये बन गया है। कौन? हानले। नव भारत साक्षरता कार्यक्रम, इसको कब से कब तक के लिए लागू किया गया है पूछ सकता है, तो 2022 से 2027 के बीच के लिए इसको मंजूरी दी गई है। ठीक है, 2022 से 27, पाँच वित्तीय वर्षों के लिए लागू होगा। इसका उद्देश्य 15 वर्ष या उससे अधिक, याद रखिएगा ये पिन पॉइंट है, 15 वर्ष या उससे अधिक आयु वर्ग के गैर साक्षरों के बीच साक्षरता को बढ़ावा देना है। इसके पाँच घटक हैं। पहला मूलभूत साक्षरता व अंक ज्ञान, दूसरा महत्वपूर्ण जीवन कौशल, तीसरा व्यावसायिक कौशल विकास, चौथा मूलभूत शिक्षा और पांचवा सतत शिक्षा। रूस की बात करें तो नवंबर 2022 में भारत का शीर्ष तेल आपूर्तिकर्ता देश बन गया। ईरान, इराक को इसने पीछे छोड़ दिया। इराक पहले पहले स्थान पे लगातार चलता चला आया है। रूस ने नवंबर 2022 के आंकड़ों के अनुसार पहला स्थान ले लिया। शंकर चौधरी ये गुजरात की जो नवगठित विधानसभा है उसके अध्यक्ष बने। शंकर चौधरी। नई दिल्ली में इंडिया वाटर इम्पैक्ट समिट 2022 आयोजित हुआ है। पूछ सकता है कि इंडिया वाटर इम्पैक्ट समिट कहाँ पर आयोजित हुआ? नई दिल्ली में। सर्ववैक क्या है? तो कोविड से, कोवैक आदि से कंफ्यूज मत होइएगा, सर्व से याद रखिएगा सर्वाइकल। तो सर्वाइकल कैंसर को रोकने के लिए ये टीका है जो कि रूस के द्वारा विकसित किया गया है। क्या नाम है? सर्ववैक। भारत ने उपग्रह संचार के लिए स्पेक्ट्रम की नीलामी आयोजित करने का निर्देश दिया है। ठीक है, नीलामी होगी। इसके साथ ही भारत पहला देश बन जाएगा विश्व का जो उपग्रह संचार के लिए नीलामी का आयोजन करेगा। संयुक्त राज्य अमेरिका, यहाँ परमाणु संलयन की जो प्रक्रिया होती है जिसको हाइड्रोजन बम के रूप में भी हम जानते हैं, या सूर्य की जो संरचना है वो नाभ, जो सूर्य की ऊर्जा है वो नाभिकीय संलयन से ही प्राप्त होती है। तो इस ऊर्जा पर नियंत्रण अभी तक नहीं स्थापित किया जा सके, किया, किया जा सका था। अमेरिका ने एक लैब में ऐसा कारनामा कर दिया और औपचारिक घोषणा कर दी है, हाइड्रोजन बम या परमाणु संलयन की जो ऊर्जा है उसको लॉक करने की। तो अब स्वच्छ ऊर्जा के लिए एक नया जो विश्व है उसको एक नया रास्ता अमेरिका ने दिखा दिया है, जिसकी बहुत लंबे समय से चर्चा हो रही थी। 32 ट्रिलियन डॉलर भारत का वैश्विक व्यापार जो है, अगर पूछा जाए कि कितना हो गया है, कित, किस सीमा को पार कर गया है, तो 32 ट्रिलियन डॉलर की सीमा को पार कर गया है। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।